बुधवार की सुबह एक दिन की छुट्टी के बाद आप सबका स्वागत है और आप सबको फिर से हम सब की तरफ से स्वतंत्रता दिवस की खूब खूब ढेरों शुभकामनाएं। सोमवार को जब हम हफ्ते की शुरुआत करी थी तो बड़ा वॉलेटाइल, बड़ी दिक्कत भरी शुरुआत थी। खराब ग्लोबल क्यूज कह लीजिए, चाइना स्पेसिफिक कंसर्न्स कह लीजिए, हमारे अपने कुछ इंटरनल, सब मिला मिलू के तगड़ा प्रेशर। एक समय 170 पॉइंट दबाव में थे, उन्नीस दो सौ पचास के बेहद करीब, पर उन्हीं लेवल से घूमे दिन के दौरान एक बढ़िया रिकवरी और फाइनली फ्लैट कह लीजिए स्लाइटली इन ग्रीन क्लोज होता हुआ भारतीय बाजारों में। खैर, मार्केट्स में आगे डिटेल में बातचीत करूंगा। आज क्या क्या इंपॉर्टेंट, आज खुलते ही कुछ इंपॉर्टेंट चीजों पर रिएक्ट करना है। एक दिन की छुट्टी के बाद हम आ रहे हैं। सबसे इंपॉर्टेंट मंडे शाम को जो हमारे सीपीआई नंबर्स जो हेडलाइन प्रोड्यूसर साहब ने मेंशन कर रहा था, सारे स्ट्रीट अनुमानों से कहीं ऊपर हेडलाइन इन्फ्लेशन का नंबर, उस पर रिएक्ट कर रहा होगा भारतीय बाजार। यूएस मार्केट्स के एक नहीं दो दिनों के क्यूज कैसी रही थी यूएस की दो दिनों की चाल, आगे बताऊंगा। दो दिनों के यूएस के क्यूज पर रिएक्ट कर रहे होंगे और एक हैवी वेट आईटीसी के मंडे को शाम को जो नंबर्स आए उस पर भी हमें खुलते ही करना है रिएक्ट। प्लस आज है पेनल्टीमेट सेशन, कल की वीकली एक्सपायरी से पहले वाला वो ऑल इंपॉर्टेंट पेनल्टीमेट सेशन, साथ साथ निफ्टी मिड कैप सेलेक्ट की एक्सपायरी का दिन। आज सुबह तड़के साढ़े दस बजे कैबिनेट और इस बार सीसीईए, भाई पार्लियामेंट खत्म, अब कैबिनेट और सीसीईए दोनों की आज वो बैठक स्केड्यूल्ड है। आज शाम को यूएस में जो पिछली फेड मीट हुई थी उसका ब्यौरा, उसके मिनट्स रिलीज होने जा रहे हैं, प्लस यूके के इन्फ्लेशन नंबर्स आएंगे। अच्छा, स्वतंत्रता दिवस अपनी जगह, साथ साथ जो लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं, वैसे हम सबको ही पारसी नववर्ष की ढेरों शुभकामनाएं। पारसी न्यू ईयर है, ध्यान रखें, बैंक हॉलिडे है, आज करेंसी मार्केट्स बंद है, ये सब ध्यान रखना है हमको। खैर, इन सब के निचोड़ क्या है, दो दिनों के क्यूज, गिफ्ट निफ्टी कह रहा भाई साहब आधा परसेंट गिर जाएंगे, नब्बे पॉइंट नीचे गांधीनगर से आज सुबह सुबह इंडिकेशंस आते हुए। दरअसल मंडे को समीकरण ठीक थे, कल बिगड़ गए। जरा दोनों दिन के यूएस क्यू स्क्रीन पे रखिएगा, तब समझ में आएगा आपको। जब मंडे को हम सेशन क्लोज कर रहे थे साढ़े तीन बजे, उस समय यूएस के फ्यूचर्स थे एक चौथाई से एक तिहाई फीसदी मजबूत। नहीं, ये तो कल का है, कल के पहले छोड़ दीजिए, मैं बत-, हाँ छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए, मैं बताता हूं। मंडे को क्या हुआ, फ्लैट से एक परसेंट का उछाल था, डाउ फ्लैट बंद हुआ था 26 पॉइंट ऊपर, एसएनपी में आधे परसेंट का उछाल था और नैस्डैक एक परसेंट बाउंस बैक कर गया था। तो इसीलिए क्योंकि वो सेमीकंडक्टर स्टॉक्स वापस अच्छा बाउंस बैक डिलीवर कर रहे थे, IT stocks अच्छा कर रहे थे, नैस्डैक आउट परफॉर्म कर गया। उसके बाद लेकिन कल फिर समीकरण बिगड़ गए। कल तीनों बेंचमार्क्स अच्छे खासे दबाव, तीनों एक एक परसेंट से ज्यादा की कमजोरी के साथ दिन के लोस के आसपास बंद होते हुए नजर आए।